हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग? ये वीडियो उन सभी बच्चों के लिए है जो क्या है CS executive के जून 24 एग्जाम में अपीयर होने जा रहे हैं, जिन्होंने Registration करवा ली है या फिर Registration अभी करवाना है। क्या सर अभी भी Registration करवा सकते हैं? बिल्कुल करवा सकते हैं। जो बच्चे जून 24 में एक ग्रुप में अपीयर होना चाहते हैं, चाहे वो पहले ग्रुप में चाहे वो दूसरे ग्रुप में, उनके लिए अभी भी समय है। 31 जनवरी लास्ट डेट है Registration करवाने का, Registration करवा सकते हैं। Registration बोथ ग्रुप के लिए होगा, पर आप एक ग्रुप में एलिजिबल हो जून 24 में बैठने के लिए। ठीक है, अब बात करते हैं कि जो बच्चे जून 24 एग्जाम में अपीयर होना चाहते हैं, Registration तो करवा लिया है, अब क्या क्या आगे ध्यान रखना है जिससे क्या है जून 24 की अटेम्प्ट आपकी ख़राब नहीं हो। क्योंकि बहुत सारे बच्चे इन टाइमिंग एक्चुअली में चीज़ों के बारे में तो उन्हें पता होता है, बट टाइमिंग नहीं पता होता कि टाइमिंग क्या है, कौन कब कब हमें क्या क्या करना है, जिससे क्या है आपको सही समय पर स्टडी भी हो जाए और सब कुछ आपको पैटर्न, आपको सीक्वेंस खास करके पता लग जाए। मेरा नाम है बच्चों सी ए सी ए संदीप अरोड़ा और हम बात करने जा रहे हैं CS Executive Registration के बाद के जो आपको चीज़ें फॉलो कर रही हैं। और अगर आप CS Executive classes buy करना चाहते हैं, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस पे high quality video lecture available हैं विद 12 मंथ्स वैलिडिटी और बहुत ही ज़बरदस्त नोट्स और पास्ट ईयर क्वेश्चन आंसर के एनालिसिस के साथ आपको नोट्स दिए जाएंगे पीडीएफ। ठीक है बच्चों, तो सिर्फ 7500 रुपीज़ में सिंगल ग्रुप अवेलेबल है और 12,000 रुपीज़ में बोथ ग्रुप अवेलेबल है, 12 महीने की वैलिडिटी के साथ और वीकली डाउट सेशंस के साथ। और आपको सब्जेक्ट, हर सब्जेक्ट के ऊपर प्रॉपर गाइडेंस दी जाएगी, चैप्टर वाइज आपको एनालिसिस और गाइडेंस दी जाएगी किस तरीके से आपको स्टडी करनी है और स्टेप बाय स्टेप कितने घंटे डेली के पढ़ने हैं। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले Registration के बाद सबसे पहला स्टेप जो हमें करना होता है प्री एग्जामिनेशन टेस्ट। एक्चुअली में दो चीज़ें होती हैं, एक प्री एग्जामिनेशन टेस्ट और सेकंड होता है ODOP, one day orientation programme. अब आप इसका सीक्वेंस चाहे जिसको मर्जी पहले कर लीजिए, इन दोनों की रेलिवेंसी क्या होती है एक्चुअली में। प्री एग्जामिनेशन टेस्ट सबसे पहले बात करते हैं होता क्या है। प्री एग्जामिनेशन टेस्ट क्या होता है, आपको मान लीजिए एक ग्रुप के लिए आप अपीयर हो रहे हो, पहले ग्रुप के लिए, तो पहले ग्रुप में चार पेपर हैं, चारों पेपर के आपको क्या करने पड़ेंगे, आपको icsi की तरफ से एक यूज़र आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा। वो यूज़र आईडी और पासवर्ड आप लॉगिन करके वहाँ पर आप आपके चार सब्जेक्ट के कोर्स होंगे, तो वहाँ पर आप एक टेस्ट अपीयर होगे जिसमें एमसीक्यू क्वेश्चंस होंगे। ठीक है, उसकी नेगेटिव मार्किंग होगी। एक्चुअली में आपको नेगेटिव मार्किंग नहीं है, बट वहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी होगी। ठीक है, प्री एग्जामिनेशन टेस्ट में आप अपीयर होगे तो वहाँ पर आपको पास करना है वो टेस्ट। कितनी बार दे सकते हैं, जितनी बारी मर्जी दे सकते हैं। इसलिए आप लोग जैसे मर्जी जिस मर्जी तरीके से, चाहे बुक ओपन करके किसी तरीके से पेपर दे सकते हैं, पास होना जरूरी है बस वहाँ पर। वो आपका क्लियर हो गया, पहले टेस्ट कंडीशन क्लियर हो गई। दूसरी कंडीशन क्या है, वन डे ओरिएंटेशन प्रोग्राम। इसके लिए आपको ध्यान से सुनिएगा, नहीं तो बहुत बहुत ज़्यादातर बच्चे इसी के ऊपर ही क्वेश्चन बहुत फिर एंड टाइम पे वो पूछते हैं, है ना, फिर वो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, घबराए हुए होते हैं, पढ़ना ही छोड़ देते हैं उसके चक्कर में।
ठीक है। तो बेफिक्र हो गए, अभी आपके शहर में जिस भी शहर से स्टेट से बिलोंग करते हो वहाँ के जो नियरेस्ट आपका जो सेंटर है, icsi का चैप्टर है और चैप्टर ऑफिस है, वहाँ पे कांटेक्ट कीजिए, कॉल कीजिए, उनसे सभी डिटेल पूछिए। उनको अपना वो आपसे नंबर ले लेंगे आपका, ठीक है, आपका Registration नंबर ले लेंगे। तो जब ODOP होगी तो वहाँ पर वो ऑटोमेटिकली आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, सामने से आपको कॉन्टैक्ट करेंगे, क्योंकि उनको भी बच्चे ही चाहिए होते हैं आपके जैसे, ठीक है ना, उनको अपनी सीट्स फुलफिल करने के लिए। तो अगर जो आपको नियरेस्ट पड़ता है, अगर दो शहर पड़ते हैं, दो अपना चैप्टर पड़ते हैं आसपास अगर, तो जहाँ पर आप उनको बोल दीजिए, जो जल्दी से जल्दी होगा वो टाइमली आप आपका ODOP हो जाएगा। एक दिन का प्रोग्राम होता है, वहाँ पर आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिलेगा, थोड़ा बहुत खाने को भी मिलेगा, ठीक है। तो वहाँ पर एक दिन का आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। तो आप इंजॉय करके मज़े से एक दिन का कोर्स वहाँ पर सर्टिफिकेट लेकर आओगे और दूसरी कंडीशन भी आपकी क्लियर हो जाएगी, ठीक है जी। ये हो गया। तीसरे नंबर पे आपको एग्ज़ाम फॉर्म, एग्ज़ाम फॉर्म तभी भरा जा सकता है, या सुन ध्यान से सुनिएगा, एग्ज़ाम फॉर्म तभी भरा जा सकता है अगर आप Registration सॉरी अपना Registration करने के बाद आपकी ODOP plus pre examination दोनों क्लियर होंगे, फिर आप आपको ऑटोमेटिकली शो ही तभी करेगा। वहाँ पर चूज़ करने की जो ऑप्शन होगी ना, ग्रुप वन, ग्रुप टू या बोथ ग्रुप, वो कब करेगी, जब आप प्री एग्जामिनेशन टेस्ट क्लियर कर लोगे। इसलिए ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर वन, ठीक है। एग्ज़ाम फॉर्म आपको फीस पता ही है, ट्वेल्व थाउजेंड पर ग्रुप की है, ठीक है। और एग्ज़ाम फॉर्म फिल करने के बाद आपको लास्ट स्टेप जो होता है वो होता है रोल नंबर। आपको एग्ज़ाम फॉर्म भरने के बाद इंस्टीट्यूट आपको रोल नंबर अलॉट करेगी, ठीक है। वो रोल नंबर के अकॉर्डिंग आपका सेंटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, वहाँ पर जाके आपका फिजिकल मोड में एग्ज़ाम होगा। आपको पता है पैटर्न क्या होता है, रिटर्न ही होता है, है ना, सब रिटर्न और बताने की ज़रूरत नहीं है कितने परसेंट वेटेज और एमसीक्यू और सब्जेक्टिव है, ठीक है। ये सब कुछ रोल नंबर में आपको सेंटर का जगह भी बताया जाएगा कि यहाँ पर आपका होना है एग्ज़ाम, ठीक है बच्चों। तो ये आपको चीज़ों का ध्यान रखना है, सीक्वेंस जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से सही समय, एग्ज़ाम फॉर्म से पहले पहले सब जो फॉर्मेलिटीज़ है उससे सबसे मेन एग्ज़ाम, मेन चीज़, तो एग्ज़ाम की तैयारी बहुत अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। और जो बच्चे क्लासेस बाय करना चाहते हैं CS Executive की, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस पे हाई क्वालिटी वीडियो लेक्चर, देखिए सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में सिंगल ग्रुप सिर्फ, ठीक है। आपको लग रहा होगा है ना कि सर सिर्फ कह रहे हैं, एक्चुअली में देखिए प्रोफेशनल कोर्स के लिए आपको बिल्कुल जेन्युइन जो हाई क्वालिटी वीडियो लेक्चर चाहिए, जो लेटेस्ट रिकॉर्डिंग हो सबसे मेन बात, प्लस जो है प्रोफेशनल पढ़ाता हो आपको और साथ में आपको गाइडेंस मिले, वन टू वन गाइडेंस मिले, ठीक है ना, वो सबसे इम्पोर्टेंट होती है प्रोफेशनल कोर्सेज में, ठीक है ना। सस्ते आपको हज़ार दो हज़ार हमारे से सस्ता जरूर कहीं पर भी मिल जाएगा, but one to one guidance बहुत ज़रूरी होती है आपको। Subject wise subject wise guidance जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जो एक्चुअली में आपकी आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए इतना ही। जो बच्चे चैनल नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank.